जब बात परफेक्ट लाइफ पार्टनर की होती है तो इस बारे में हर व्यक्ति का जवाब अपनी परस्नालिटी और सोच के मुताबिक अलग-अलग होता है क्योंकि हर कोई अपने पार्टनर में अलग खूबिया तराशता है मगर क्या आप जानते हैं कि पार्टनर की खूबियों को लेकर सैफ की क्या सोच है अगर नहीं तो चलिए जानते हैं और साथ ही बताते हैं सैफ एज गैप को लेकर क्या राय रखते हैं दरसल एक इंटरव्यू में एज गैप पर चर्चा करते हुए सैफ ने बताया था जिससे आप शादी कर रहे हैं उसमें क्या खूबिया होनी चाहिए सैफ इस दौरान का मुम्रकी लड़की से शादी करने की सला देते नज़राय थे उनका कहना था लड़की ऐसी होनी चाहिए जिसके साथ आप फन कर सके साथ ही उन्होंने बताया कि फ्यूजर पार्टनर में तीन खूबिया होनी चाहिए अब आप सोच रहे होंगे वो तीन खूबिया कौन सी हैं जोकि सैफ कॉमरिता में नहीं लाजमी है कि अगर आपकी पार्टनर उम्र में आपसे बड़ी होगी तो उसका अनुभव भी आपसे बड़ा होगा हो सकता है वो आपको जज़ भी करे मगर सैफ को तो नौन जज़मेंटल लड़की चाहिए थी जो खूबी शायद करीना में उनको दिखी सैफ के मुताबिक लाइफ पार्टनर फणी होना चाहिए जुसके साथ आप हसी के पल बिता सके मगर इसमें उम्र कोई मैटर नहीं करती है पार्टनर उम्र में छोड़ा हो या बड़ा लाइफ में थोड़ा फन ज़रूरी होता है ताकि लाइफ सुकून से बिताए जा सके खूबसूरत लाइफ पार्टनर भई इस मामले में तो हर किसी की सोच एक जैसी है कि उसका लाइफ पार्टनर होट होना चाहिए मगर इसमें कोई शक नहीं कि सेफ की पहली वीवी अम्रिता विकम खूबसूरत नहीं है अब उन्होंने ऐसा क्यों कहा कि तो वही जौनते हैं लेकिन इस इंटर्व्यू के बाद सवाल कयोटते हैं कि क्या अम्रिता में ये तीनों खूबिया नहीं थी इसलिए सेफ ने उन्हें छोड़ा था या उन्हें इस बात का मलाल था कि उनकी बीवी होट नहीं है पई सेफ का कहना तो यही है कि खुद से काम उम्र की लड़के से शादी करनी चाहिए क्योंकि उन्हें ये तीन खूबिया होती है मगर हमारा मानना तो यही है कि रिष्टे ने भाने के लिए लाइफ पार्टनर में आपसे अंडरस्टानिंग होना ज़रूरी है पिर कुछ फर्क नहीं पड़ता पार्टनर आपसे उम्र में छोटा हो या बड़ा आपके इस बारे में क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में बताना ना भूले नारी से जुड़ी मोर अपडेट्स के लिए हमारे इंस्टेग्राम को फॉलो पेस्बुक को लाइक और यूट्यूब चानल सब्सक्राइब करना ना भूले